पहला क्वेश्चन पूछा है दोस्तों, महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष किस वर्ष बने थे? ठीक है, बताना महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने थे? तो दोस्तों 1924 में बने थे। कब बने थे? 1924 में। जो ये जो दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, ये कहाँ पे हुआ था? कर्नाटक में। कर्नाटक कहाँ पे हुआ था? कर्नाटक के बेलगांव में हुआ था। ठीक है, आइए इसके बारे में पूरा देख लेते हैं। ये 1924 में हुआ था। यहाँ पर देख लीजिए कि महात्मा गांधी 1924 में बेलगांव में, दोस्तों ध्यान रखना ये कर्नाटक में है, आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के चालीसवें अधिवेशन के अध्यक्ष चुने गए। यह किसी गांव में आयोजित होने वाला कांग्रेस का पहला अधिवेशन था। ये भी ध्यान रखिए, किसी गांव में आयोजित होने वाला पहला अधिवेशन था। महात्मा गांधी ने अपने पूरे जीवन काल में इसी अधिवेशन की अध्यक्षता मात्र की थी। एकमात्र अधिवेशन गांधी जी ने ही किए थे। ठीक है, इसके बाद ये भी ध्यान रखिएगा, ये चालीस था तो इकतालीस वाला ये ये श्रीमती सरोजिनी नायडू ने की थी। कहाँ पे की थी दोस्तों? कानपुर में। 1925 वाला भी ध्यान रखिएगा। ठीक है, उसके बाद इसके पहले 1940, देखिए उनतालीस में कौन हुआ था? इसके पहले 1923 में हुआ था, ये मौलाना आजा मौलाना अहमद अली हैं। ठीक है, इसके बाद इसको भी ध्यान रख लीजिएगा, इसको भी ध्यान रख लीजिएगा आप। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन पूछा है कि महात्मा गांधी ने नमक सत्याग्रह कहाँ शुरू किया? ये दोस्तों लेखपाल में आया था। ठीक है, और बहुत लोग इसको गलती कर दी थी। यहाँ पूछा था कहाँ से शुरू किया गया। ठीक है, और बहुत लोग साबरमती सॉरी डांडी मार के चले आए थे। ठीक है, बहुत लोग डांडी मार के चले आए। भाई यहाँ पूछा है शुरू कहाँ से, तो शुरू दोस्तों साबरमती आश्रम से शुरू हुआ था। कहाँ से शुरू हुआ था? साबरमती आश्रम से। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? सी वाला हो जाएगा। आइए देखते हैं इसके बारे में कि महात्मा गांधी ने 12 मार्च से 6 अप्रैल, कब से कब? 12 मार्च से 6 अप्रैल 1930 के मध्य नमक पर कर लगाने के विरोध में साबरमती से डांडी तक, कहाँ से? साबरमती से डांडी तक सत्याग्रह किया। ठीक है, 6 अप्रैल 1930 को वे डांडी मार्च पहुंचे और नमक कानून को तोड़ते हुए यहीं से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की। ठीक है, यहीं से क्या किए? सविनय अवज्ञा की शुरुआत की थी। अगला क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन क्यों बंद कर दिए थे? ठीक है, बताना असहयोग आंदोलन क्यों बंद कर दिए थे दोस्तों? दोस्तों ये चौरी चौरा घटना के कारण। ठीक है, चौरी चौ चौरी चौरा घटना के कारण ये गांधी जी ने असहयोग आंदोलन बंद कर दिया था। दोस्तों कहीं कहीं किताब में 4 फरवरी लिखा होता, कहीं कहीं पाँच, चार या पाँच फरवरी 1922 में घटना हुई थी, इसके कारण ठीक है ये असहयोग आंदोलन बंद कर दिए थे। आइए इसके बारे में देख लेते हैं। तो असहयोग आंदोलन 4 फरवरी 1922 ईस्वी को चौरी चौरा में कांग्रेस के खिलाफत एक जुलूस निकाला था। जुलूस पर पुलिस ने गोली चलाई, जिससे जुलूस में शामिल लोगों उत्तेजित हो गए। क्रुद्ध भीड़ ने पुलिस थाने पर हमला करके उसमें आग लगा दी, जिससे 22 पुलिसकर्मी मारे गए। इस घटना की खबर मिलते ही गांधी जी ने आंदोलन वापस लेने की घोषणा कर दी। उन्होंने कांग्रेसी कार्यकारिणी इसी इसी फैसले को स्वीकृति देने की अपील की। 12 फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन समाप्त कर दिया गया था, ध्यान रखिएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्नलिखित में से महात्मा गांधी का कौन सा सत्याग्रह नील कृषकों की समस्याओं से जुड़ा है? नील कृषकों की समस्याओं से जुड़ा है दोस्तों ये चंपारण सत्याग्रह। कौन सा? चंपारण सत्याग्रह था। आइए इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए, उन्नीसवीं सदी के आरंभ में गोर बागान मालिकों ने किसानों से अनुबंध कर अनुबंध करा लिया था, जिसके तहत किसानों को अपनी जमीन के तीन बट्टे बीस यानी बीस में तीन हिस्से पर, ठीक है, हिस्से में नील की खेती करना अनिवार्य था। इसे तीन कठिया पद्धति भी कहा जाता है। जर्मनी के रासायनिक रंगों में आ जाने से चंपारण के यूरोपीय बागान मालिक नील की खेती बंद करने की मजबूर हुए, ठीक है। किसान भी इस अनुबंध से मुक्त होना चाहते थे, लेकिन इस अनुबंध को मुक्त कराने के लिए बागान मालिकों ने लगान व अन्य गैर कानूनी करों अबाबों को मनमाने ढंग से बढ़ा दिए थे। इस बढ़ोतरी के खिलाफ किसानों का विरोध काफ़ी मुखर हुआ, ठीक है। उसके बाद किसान के समक्ष उपस्थित संकट से मुक्ति दिलाने के लिए राजकुमार शुक्ल ने, ध्यान रखिएगा, राजकुमार शुक्ल ने गांधी जी को चंपारण आने को राजी किया। मामले में गांधी जी के हस्तक्षेप में सरकार एक असहयोग गठित किया और गांधी जी को भी इसका सदस्य बनाया, ठीक है। ध्यान रखिएगा, इसको जो आमंत्रण दिए थे ये ध्यान रखिएगा, राजकुमार शुक्ल उनका नाम था। ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन है, देखिए जितने क्वेश्चन है किसी न किसी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, डांडी मार्च जिसे साल्ट मार्च और डांडी सत्याग्रह के नाम से भी जाना जाता है, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के शुरू होने के कारण हुआ? ठीक है, बताना है कि जो डांडी मार्च जिसे साल्ट मार्च और डांडी सत्याग्रह के नाम से जाना जाता है, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के शुरू होने का कारण बना। आपको बताना है कि कौन सा बना, बताइए कौन सा बना दोस्तों। ये दोस्तों सविनय अवज्ञा आंदोलन। कौन बना? सविनय अवज्ञा आंदोलन। आइए इसके बारे में देख लेते हैं कि दिया है क्वेश्चन यहाँ पे, कांग्रेस के उन्नीस सौ उनतीस के ऐतिहासिक लाहौर अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू की थी, ये भी पूछता है दोस्तों, ठीक है, कि उन्नीस सौ उनतीस में कौन सा अधिवेशन हुआ था, लाहौर अधिवेशन। इसी में पूर्ण स्वराज की मांग हुई थी, ये भी ध्यान रखिएगा, और जिसकी अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी। पूर्ण स्वराज के लक्ष्य की प्राप्ति की दिशा में सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने का प्रस्ताव पारित किया गया। सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने के लिए महात्मा गांधी ने 12 मार्च 1930 से 6 अप्रैल 1930 तक 241 मील की यात्रा साबरमती आश्रम से डांडी नामक तटीय कस्बे से आरंभ की। डांडी पहुंचकर उन्होंने मुट्ठी भर नमक बनाकर नमक कानून तोड़ा। यहीं से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई। भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत, अब देखिए दोस्तों ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि भारत छोड़ो आंदोलन की जो शुरुआत है कब हुई थी? 9 अगस्त 1942 को हुई थी। और इसके उस समय जो वायसराय थे ये लिन लिथगो, ध्यान रखिएगा दोस्तों इनका नाम था, ये भी क्वेश्चन पूछा है, लिन लिथ गो, ठीक है। अब छोड़ो, यहाँ पर आ रहा है ना भारत छोड़ो, छोड़ो मतलब जाओ, जाओ मतलब गो, ठीक है। 9 अगस्त 1942 को हुई। असहयोग आंदोलन उन्नीस सौ बीस, उन्नीस बीस, उन्नीस सौ बीस बाईस तक चला। चौरी चौरा कांड 4-5 फरवरी 1922 को उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि साइमन कमीशन किस वर्ष भारत में प्रथम बार आया? आपको बताना है कि जो साइमन कमीशन है किस वर्ष भारत में प्रथम बार आया था। दोस्तों 1928 में आया था। कितने में आया था दोस्तों? 1928 में आया था। आइए इसके बारे में देख लेते हैं कि जो साइमन कमीशन का गठन 1927 ईस्वी में किया गया, ठीक है। साइमन कमीशन का गठन 1927 ईस्वी में किया गया। इस कमीशन के अध्यक्ष सर जॉन साइमन थे। इस कमीशन के सभी सदस्य ब्रिटिश थे, इसी कारण इसका विरोध भी हुआ था। यह दल फरवरी 1928 ईस्वी को भारत पहुंचा। भारतीयों को सदस्य न बनाए जाने के कारण संपूर्ण देश में विरोध स्वरूप हड़ताल हुआ। साइमन गो बैक के नारे से जुलूस निकाला गया। इसका एक ही कारण था कि जो उसके सारे अध्यक्ष थे उसमें से कोई भारतीय नहीं था, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्न में से किसने महात्मा गांधी के खिलाफ आंदोलन से जुड़ने का विरोध किया? ठीक है, निम्न में से किसने महात्मा गांधी के खिलाफत आंदोलन, ध्यान रखिएगा, महात्मा गांधी के खिलाफत आंदोलन से जुड़ने का विरोध किया था। किसने किया था दोस्तों? मोहम्मद अली जिन्ना। इनका क्या नाम था? मोहम्मद अली जिन्ना था, ठीक है। आइए इसके बारे में देख लेते हैं। ये दोस्तों पेट में पूछा जा चुका है क्वेश्चन। मोहम्मद अली जिन्ना ने महात्मा गांधी के खिलाफत आंदोलन से जुड़ने का विरोध किया था। खिलाफत आंदोलन 1920-21 में मोहम्मद अली एवं शौकत अली के नेतृत्व में शुरू हुआ। इस आंदोलन के प्रारंभ होने के कारण तुर्की के खलीफा के पद को समाप्त करना था। अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी की अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि गांधी के सत्याग्रह के सिद्धांत के संदर्भ में निम्न से क्या सत्य नहीं है? गांधी के सत्याग्रह के सिद्धांत के संदर्भ में निम्न में से क्या सत्य नहीं है? तो दोस्तों किसी सजा का प्रतिकार करना, अहिंसा, परहेज और सत्यता, आपको बताना है इसमें से कौन सा नहीं है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों इसमें सी है, ठीक है, परहेज, ठीक है, ये इनके सिद्धांत नहीं है, परहेज, ये किसी चीज़ को परहेज करने को नहीं बताए थे, ठीक है। आइए इसके बारे में देख लेते हैं। तो गांधी के सत्याग्रह सिद्धांत के अनुसार सत्याग्रही का उद्देश्य शत्रु को पराजित करना नहीं बल्कि उसका हृदय परिवर्तन करना, उसे अपने अनुकूल बनाना। इसके सिद्धांत में अहिंसा, सत्यता और किसी सजा का प्रतिकार न करना शामिल है, लेकिन परहेज इसमें शामिल नहीं है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि पूना समझौता, ये भी ध्यान रखिएगा, पूना समझौता 1932 में हुआ था, ठीक है। इनके मध्य एक करार था, किनके किनके मध्य बताना है कि पूना समझौता हुआ था। तो दोस्तों पूना जो समझौता हुआ था 1932 में, ये अंबेडकर और गांधी जी के बीच में हुआ था। किसके बीच? अंबेडकर और गांधी के बीच हुआ था हमारा पूना पैक्ट, जिसको जाना जाता है। और क्या हुआ था दोस्तों, यहाँ पर देख लीजिए कि 24 दिसंबर 1932 में, कब डेट पूछेगा तो सितंबर, सॉरी दोस्तों 24 सितंबर 1932 को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के मध्य एक समझौता हुआ, जिसे पूना समझौता या पूना पैक्ट के नाम से जाना जाता है। गोलमेज सम्मेलनों में डॉक्टर अंबेडकर और राव बहादुर के प्रयत्नों से 17 अगस्त 1932 को ब्रिटिश सरकार द्वारा घोषित कम्युनल अवार्ड में दलितों को पृथक निर्वाचन का स्वतंत्र राजनीतिक अधिकार मिला। गांधी जी ने इसकी घोषणा होने के होने पर यरवदा जेल में, ध्यान रखिएगा कहाँ पे हुआ था, यरवदा जेल में 18 अगस्त 1932 को दलितों को मिले पृथक निर्वाचन अधिकार के विरोध में 20 सितंबर 1932 को आमरण अनशन की घोषणा की थी। अतः 24 सितंबर 1932 को दलितों और अन्य सवर्ण हिंदुओं के मध्य पुनः समझौता हुआ था। ध्यान रखिएगा यरवदा जेल में हुआ था, ये भी बात ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन है 1919 में गांधी जी ने के खिलाफ सत्याग्रह का आह्वान किया, जिस अधिनियम ने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और जैसे मौलिक अधिकारों पर अंकुश लगाया और पुलिस शक्तियों को मजबूत किया। बताना इसमें कौन सा है, ठीक है। 1919 वैसे भी देखिए दोस्तों ये रोलेट एक्ट है से संबंधित है, ठीक है। 1919 किससे संबंधित है? रोलेट एक्ट से संबंधित है, ध्यान रखिएगा। 1919 किससे संबंधित है? रोलेट एक्ट अधिनियम से, ठीक है। अब तो ये इसमें क्या हो जाएगा, ये रोलेट एक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए मार्लो मिंटो सुधार जब पूछेगा, ये 1909 में हुआ था, ध्यान रखिएगा दोस्तों। 1909 जब रहेगा ये मार्लो मिंटो सुधार हो जाएगा, 1919 रहेगा रोलेट अधिनियम हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला इसके बारे में कि वर्ष 1919 में गांधी जी ने रोलेट अधिनियम के खिलाफ सत्याग्रह का आह्वान किया। इस अधिनियम ने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जैसे स्वतंत्रता जैसे मौलिक अधिकारों पर अंकुश लगाया था और पुलिस शक्तियों को मजबूत किया था। 19 मार्च 1919 ईस्वी को रोलेट एक्ट लागू किया। इसके अनुसार किसी भी संदेहास्पद व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए गिरफ्तार किया जा सकता था, परंतु उसके विरुद्ध ना कोई अपील, ना कोई दलील और ना कोई वकील किया जा सकता था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि सन उन्नीस सौ पैंसठ सॉरी उन्नीस सौ पंद्रह सोलह में सन उन्नीस सौ पंद्रह सोलह में किसके नेतृत्व में दो home rule home rule league शुरू हुई थी? ठीक, बताना है 1915-16 में किसके नेतृत्व में दो होम रूल लीग शुरू हुई थी? बताना है कि होम रूल लीग शुरू हुई थी किसके बीच में दोस्तों, किसके बीच में हुई थी दोस्तों? ये है एनी बेसेंट और लोकमान्य तिलक। किसके, कौन शुरू किया था? एनी बेसेंट और लोकमान्य तिलक ने, ठीक है, 1915-16 में हुआ था। आइए इसके बारे में देख लेते हैं कि भारत में होम रूल लीग की स्थापना का प्रयास एनी बेसेंट व बाल गंगाधर तिलक ने किया था। अप्रैल 1916 में तिलक तथा सितंबर 1916 में एनी बेसेंट ने होम रूल की स्थापना की। तिलक ने मराठा एवं केसरी, एनी बेसेंट ने कॉमनवेल्थ एवं न्यू इंडिया नामक समाज पत्र, समाचार पत्र निकाले। ये भी ध्यान रखिए, तिलक ने कौन कौन मराठा और केसरी और एनी बेसेंट ने कॉमनवेल्थ एवं न्यू इंडिया नामक समाचार पत्र निकाले थे।
एनी बेसेंट कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष, ठीक है, एनी बेसेंट कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष। लेकिन देखिएगा ये जो है एनी बेसेंट जो है कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी, लेकिन भारतीय महिला पूछेगा तो सरोजिनी नायडू हो जाएंगी, ठीक है। पहली मध्य पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? सरोजिनी, अरे सॉरी, जो एनी बेसेंट थी कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी, लेकिन जो सरोजिनी नायडू थी भारतीय महिला अध्यक्ष थी, ठीक है। 1917 में अध्यक्ष बनी, जबकि तिलक कांग्रेस के कभी भी अध्यक्ष नहीं रहे हैं। अगला क्वेश्चन है कि बंगाल का विभाजन 1905 में ब्रिटिश वायसराय द्वारा हुआ था, ठीक है। तो बंगाल का विभाजन जो 1950 में हुआ था किस ब्रिटिश वायसराय द्वारा किया गया था? तो कर्जन के द्वारा किया था, ठीक है। किसके द्वारा किया गया था? कर्जन के द्वारा किया गया था। आइए इसके बारे में देख लेते हैं। जो बंगाल का विभाजन लॉर्ड कर्जन के समय में सन 1905 ईस्वी में हुआ था। यह विभाजन लॉर्ड कर्जन ने प्रशासनिक सुधार के नाम पर लोगों में राष्ट्रवाद की भावना को नष्ट करने एवं हिंदुओं और मुसलमानों में फूट डालने के उद्देश्य से किया था। बंगाल विभाजन के बाद बंगाल के लोगों ने स्वदेशी आंदोलन चलाया। यह आंदोलन बंगाल विभाजन के विरोध में चलाया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश सरकार ब्रिटिश भारत सरकार ने बंगाल के विभाजन को लागू करने के निर्णय की घोषणा कब की थी? ध्यान रखिएगा, ब्रिटिश भारत सरकार ने बंगाल के विभाजन को लागू करने का निर्णय की घोषणा कब थी? तो देखिए अब हम 1905 में हमारा बंगाल के विभाजन हो गया था, ठीक है, लेकिन ये कब घोषणा की गई थी, कब से लागू होगा? तो ध्यान रखिएगा 19 जुलाई 1905। कब से? 19 जुलाई 1905 में घोषणा कर दी गई थी, यहाँ से बंगाल विभाजन लागू हो जाएगा 1905 में। अब इसके बारे में देख लीजिए, ब्रिटिश सरकार द्वारा बंगाल का विभाजन का निर्णय लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल 1899 से ये 1909 में लिया गया था, ठीक है। इस निर्णय की घोषणा 19 जुलाई, कहीं कहीं 20 जुलाई लिखा रहा था, 1905 को की गई। 16 अक्टूबर 1905 को लागू हो गया, ठीक है। कब लागू हो गया था? वो 16 अक्टूबर को लागू हो गया था। इस विभाजन का मुख्य प्रमुख कारण बंगाल में राष्ट्रवाद की वृद्धि को दुर्बल करना था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अंग्रेजों से आज़ादी के लिए लड़ रहे भारतीयों द्वारा उठाई गई शपथ की वे सिर्फ भारतीय निर्मित सामानों विशेष रूप से कपड़े का उपयोग करेंगे को आंदोलन कहा जाता है, ठीक है। ये कौन सा आंदोलन था दोस्तों? ये स्वदेशी आंदोलन था। ध्यान रखना, ये कौन सा आंदोलन था? ये स्वदेशी आंदोलन था, ठीक है। कौन सा आंदोलन था दोस्तों? ये स्वदेशी आंदोलन था, ठीक है। कौन सा आंदोलन था? ये स्वदेशी आंदोलन था। इसके बारे में देख लेते हैं दोस्तों। जो 7 अगस्त 1905 ईस्वी को बंगाल विभाजन के विरोध में कलकत्ता के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा की गई थी। कब की गई थी? 7 अगस्त 1905 को बंगाल विभाजन के विरोध में कलकत्ता के टाउन हॉल में, सब एक एक पॉइंट देखिएगा, ठीक है। टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा की गई थी। इस आंदोलन में विदेशी सामानों कपड़ों, स्कूलों का विशेष रूप से बहिष्कार किया गया था।
अगला क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका में किस वर्ष में पहुंचे थे? ठीक है, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका में किस वर्ष में पहुंचे थे? आपको बताना है कि महात्मा गांधी ब्रिटिश वहाँ पर कब पहुंचे थे। ठीक है, अब देखिए दोस्तों ये कब पहुंचे थे आपको पता होना चाहिए, अट्ठारह सौ तिरानवे में पहुंचे थे। कब पहुंचे थे महात्मा गांधी जो दक्षिण अफ्रीका में कब पहुंचे थे? अट्ठारह सौ तिरानवे में पहुंचे थे। आइए इसके बारे में देखते हैं। देखिए दोस्तों, महात्मा गांधी सेठ अब्दुल्ला के निमंत्रण पर अट्ठारह सौ तिरानवे में दक्षिण अफ्रीका गए। सेठ अब्दुल्ला ने गांधी जी को एक मुकदमा लड़ने के लिए बुलाया था। ठीक है, सेठ अब्दुल्ला इनका नाम था, यहीं गांधी जी को बुलाए थे। गांधी का गांधी का अफ्रीका जाने का सिलसिला यहीं से शुरू हुआ, लेकिन यह भारतीयों के साथ भेदभाव देखकर गांधी अंदर से विचलित हो गए। डरबन यात्रा के दौरान, ध्यान रखिएगा, डरबन यात्रा के दौरान दौरान गांधी जी खुद भी इसके शिकार हुए थे। डरबन में जब यात्रा कर रहे थे ट्रेन से, इसके बारे में आगे क्वेश्चन में डिस्कस करेंगे दोस्तों, ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। देखिए अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी के किस अमेरिकी जीवनी लेखक ने लिखा था असहयोग भारत और गांधी जी के जीवन में एक युग का नाम बन गया। ठीक है, महात्मा गांधी के किस अमेरिकी जीवनी लेखक ने अमेरिकी जीवनी लेखक ने लिखा था कि असहयोग भारत और गांधी जी के जीवन में एक युग का नाम बन गया था, एक युग का नाम बन गया था। कौन लिखा था दोस्तों इसने? लुइस फिशर इनका नाम था। क्या नाम था इनका? लुइस फिशर नाम था। क्या नाम था इनका? लुइस फिशर नाम था। आइए इसके बारे में देख लेते हैं। तो मोहनदास करमचंद गांधी का जो जन्म हुआ था दो अक्टूबर अट्ठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को गुजरात के पोरबंदर में हुआ था। कहाँ हुआ था? गुजरात के पोरबंदर में हुआ था। सन जरूर याद रखिएगा, अठारह सौ उनहत्तर। गांधी जी के राजनीतिक गुरु, ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। गांधी जी के राजनीतिक गुरु थे ये गुरु गोपाल कृष्ण गोखले थे। असहयोग आंदोलन की शुरुआत एक अगस्त 1920 को हुई थी। महात्मा गांधी के अमेरिकी जीवनी लेखक लुइस फिशर, यही क्वेश्चन पूछा है, लुइस फिशर ने लिखा था कि असहयोग भारत और गांधी जी के जीवन में एक नए युग, एक युग का नाम बन गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी ने निम्नलिखित में से किसने किसे अपना राजनीतिक गुरु माना था? अभी तो ऊपर पढ़े हैं, ये किसको माने थे? गोपाल कृष्ण गोखले को अपना राजनीतिक गुरु माने थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, रंग भेद के कारण महात्मा गांधी को किस वर्ष दक्षिणी अफ्रीका के पीट पीट पीटर मरिटिजबर्ग रेलवे स्टेशन पर, ध्यान रखिए कहाँ पर, पीटर मरिटिजबर्ग रेलवे स्टेशन में प्रथम श्रेणी के रेल डिब्बे में सामान सहित बाहर फेंक दिया गया था। आपको रंग भेद के कारण महात्मा गांधी को, ठीक है, दक्षिण अफ्रीका में, तो पूछा है कि किस सन में इनको बाहर फेंक दिया गया था। ठीक है, किस सन में इनको बाहर फेंक दिया गया था? तो दोस्तों ये फेंक दिया गया था इनको अट्ठारह सौ तिरानवे में। ठीक है, कब? अट्ठारह सौ तिरानवे, जब ये साउथ अफ्रीका के लिए गए थे तभी तो फेंका गया था। अभी ऊपर पढ़े कब गए थे? अट्ठारह सौ तिरानवे में।
तो देखिए यहाँ पर दोस्तों कि सन अठारह सौ तिरानवे रंग भेद के कारण महात्मा गांधी जी को दक्षिण अफ्रीका के पीटर मरिटिजबर्ग रेलवे स्टेशन पर प्रथम श्रेणी के रेल डिब्बे से सामान सहित बाहर फेंक दिया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा गांधीवादी दर्शन का हिस्सा नहीं है? बताना, गांधीवादी हिस्सा का दर्शन नहीं है। ठीक है, तो दोस्तों अहिंसा भी है, ब्रह्मचर्य भी है, सत्याग्रह, लेकिन व्यवसाय नहीं है। ठीक है, ये व्यवसाय हिस्सा नहीं है। आइए इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए दिया है गांधी जी गांधीवाद दर्शन में महात्मा गांधी ने अहिंसा, ब्रह्मचर्य, सत्याग्रह के बारे में विस्तृत व्याख्या एवं लोगों को प्रोत्साहित किया, जबकि व्यवसाय के बारे में गांधी जी गांधीवादी दर्शन का कहीं उल्लेख नहीं है। गांधी जी आत्मनिर्भर ग्राम समाज की संकल्पना पर जोर देते हैं तथा व्यवसाय के जरिए मुनाफाखोरी को निंदा करते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि 1917 का सत्याग्रह महात्मा गांधी का पहला सत्याग्रह था और और भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में एक बड़ा विद्रोह था। ठीक है, 1917 में कहाँ हुआ था? तो दोस्तों आपको पता ही होगा कहाँ हुआ था दोस्तों, इस चंपारण में हुआ था। अभी ऊपर पढ़े हैं चंपारण क्यों हुआ था, नील की खेती के लिए हुआ था 1917 में। ठीक है, यहाँ पर देख लीजिए चंपारण सत्याग्रह का हुआ था 1917 में, महात्मा गांधी का पहला सत्याग्रह था और भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में एक बड़ा विद्रोह था। हजारों भूमिहीन मजदूर एवं गरीब किसान खाद्यान्न के बजाय नील और अन्य नकदी फसलों की खेती करने के लिए बाध्य हो गए थे। यह तीन कठिया पद्धति के खिलाफ किया गया आंदोलन था, जिसमें अंग्रेज बागवान मालिक द्वारा खेती की जमीन के तीन बटे बीस यानी बीस में तीन तीन हिस्सा, ठीक है, हिस्से पर नील उगाना अनिवार्य कर दिया था। गांधी जी द्वारा सफल नेतृत्व के बाद रविन्द्रनाथ टैगोर ने गांधी जी को पहली बार महात्मा कहा था। ये भी क्वेश्चन पूछता है, गांधी जी को महात्मा किसने कहा था दोस्तों? ये रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी ने सत्याग्रह सभा की स्थापना महात्मा गांधी ने सत्याग्रह सभा की स्थापना में किया था। ठीक है, सत्याग्रह सभा की स्थापना कब किया था? ठीक है, बताना सत्याग्रह सभा की स्थापना कब किया था दोस्तों? ये फरवरी 1919 में किए थे। ठीक है, कब किए थे? फरवरी 1919 में सत्याग्रह सभा की स्थापना किए थे। यहाँ पर देख लीजिए इसके बारे में कि महात्मा गांधी ने रोलेट एक्ट का विरोध करने के लिए फरवरी 1919 में, ठीक है, किसका विरोध करने के लिए रोलेट एक्ट, अभी ऊपर पढ़े हैं कि रोलेट एक्ट कब आया था 1919 में, तो इसी का विरोध करने के लिए सत्याग्रह सभा की स्थापना की थी। इसके सदस्य इस कानून की अवज्ञा कर जेल जाते थे। इस गांधी जी ने रोलेट एक्ट का पुरजोर विरोध किया तथा ब्रिटिश सरकार को शैतानी लोगों की संज्ञा दी थी। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है महात्मा गांधी ने अर्थव्यवस्था की वकालत की। महात्मा गांधी ने बताना है किस अर्थव्यवस्था की वकालत की थी। ठीक है, किस अर्थव्यवस्था की वकालत की थी? तो दोस्तों ये विकेंद्रीकृत की, किसके विकेंद्रीकृत की अर्थव्यवस्था की वकालत की थी। ठीक है, आइए इसके बारे में देखते हैं कि महात्मा गांधी ने विकेंद्रीकृत अर्थव्यवस्था की वकालत की तथा कुटीर उद्योग पर जोर दिया। इस इनके अनुसार उद्योग व संपत्तियों पर केवल चंद लोगों का नियंत्रण नहीं होना चाहिए। गांधी जी ने सत्ता के विकेंद्री विकेंद्रीकरण की बात की, जिसके अनुसार निर्णय आम सहमत से हो, न कि मत गिनती द्वारा हो। ठीक है, आम सहमत से होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि महात्मा गांधी के लिए भारतीय मानवता की एकता, इसकी आर्थिक स्वतंत्रता और समानता का प्रतीक था। ठीक है, महात्मा गांधी के लिए भारतीय मानवता की एकता, इसकी आर्थिक स्वतंत्रता और समानता का प्रतीक था। तो इसका क्या प्रतीक था दोस्तों? ये खादी था। ठीक है, क्या था इसका? खादी था। ठीक है, आइए इसके बारे में देख लेते हैं कि महात्मा गांधी के लिए खादी भारतीय मानवता की एकता, आर्थिक स्वतंत्रता की समानता का प्रतीक था। क्या था? खादी। भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में खादी का बहुत महत्व रहा। गांधी जी ने 1920 के दशक में गांवों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए खादी के प्रचार पर बहुत जोर दिया था। ठीक है, आइए देखते हैं इसका अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ये देखिए, ये ग्राम विकास अधिकारी में पूछा है, यानी वीडियो 2018 में पूछा है। ठीक है, तो ये था इनमें से कौन सा महात्मा गांधी का आर्थिक विचार नहीं है? तो महात्मा गांधी का आर्थिक विचार नहीं है बताना, ध्यान रखिएगा, नहीं पूछा है। तो गैर हिंसक अर्थव्यवस्था ये तो सही है। विकेंद्रीकरण अभी ऊपर पढ़े कि ये कुटीर उद्योग के बारे में सपोर्ट करते थे। मशीनरी और नवीनतम तकनीकी पर अधिकतम उपयोग, ये इसके खिलाफ रहते, ठीक है। गाँव या गांव सर्वोदय का पुनर्जन्म, ये तो इनका अभिलाषा ही था, तो ये भी क्या सही है। तो इसमें पूछा था आर्थिक विचार नहीं है, तो ये वाला कौन सा हो जाएगा? सी हो जाएगा। ग्राम पंचायत का जो लोक है दोस्तों अनुच्छेद 40 में है। गांधी जी बड़े पैमानों पर औद्योगिकरण के कट्टर विरोधी थे, ठीक है, बड़े पैमाने पर औद्योगिकरण के कट्टर विरोधी थे। उनका विश्वास था कि बड़े पैमाने के उत्पादन से ही विभिन्न सामाजिक और आर्थिक दोष उत्पन्न हुए। मशीनों का प्रयोग मनुष्य को आलसी बना देता है। महात्मा गांधी गैर हिंसक अर्थव्यवस्था, विकेंद्रीकरण, कुटीर उद्योग एवं गांवों को सर्वोदय के समर्थक थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि the story of my experiment with truth, ठीक है, द स्टोरी क्या था इनका story? My experiment with truth, my experiment, my experiment with truth, यानी सत्य के साथ मेरा प्रयोग। इसका हिंदी क्या होगा? सत्य के साथ मेरा प्रयोग। ये किस किस किससे संबंधित है दोस्तों? ये मोहनदास करमचंद गांधी, ठीक है, किससे संबंधित है? मोहनदास करमचंद गांधी, यानी गांधी जी से संबंधित। गांधी जी का पूरा नाम क्या था? मोहनदास करमचंद गांधी, ठीक है, इनका क्या नाम था पूरा? मोहनदास करमचंद गांधी। तो किससे संबंधित है? गांधी जी का था, ठीक है, ये किससे संबंधित था? गांधी जी से। आइए देखिए इसके बारे में। सत्य के साथ मेरे प्रयोग, the story of my experiment with truth के लेखक मोहनदास करमचंद गांधी, ये गांधी जी की आत्मकथा है। यह आत्मकथा उन्होंने गुजराती भाषा में लिखी थी। ध्यान रखिए, ये भी पूछता है एक किस भाषा में लिखी थी, तो गुजराती भाषा में लिखी थी।
ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी भाप से चलने वाले जहाज यस यस सफारी द्वारा दक्षिण अफ्रीका पहुंचे थे। तो कहाँ पे पहुंचे थे दोस्तों? आपको बताना है कि जो यस यस जहाज सफारी द्वारा दक्षिण अफ्रीका गए थे तो ये कहाँ पे पहुंचे थे? ठीक है, ये कहाँ पे पहुंचे थे दोस्तों? ये डरबन में पहुंचे थे। कहाँ पहुंचे थे? डरबन में पहुंचे थे। आइए इसके बारे में देखते हैं। महात्मा गांधी अट्ठारह सौ तिरानवे में कब गए थे दोस्तों? अट्ठारह सौ तिरानवे भाप से चलने वाले जहाज यस यस सफारी द्वारा दक्षिण अफ्रीका के डरबन पहुंचे थे। वह दक्षिण अफ्रीका अफ्रीकी भारतीय समुदाय के नेता बने। दक्षिण अफ्रीका में अहिंसक आंदोलन से उनकी भागीदारी हुई। ठीक है, तो दक्षिण अफ्रीका में कहाँ पहुंचे थे दोस्तों? डरबन में पहुंचे थे। अगला क्वेश्चन है कि गांधी जी ने जून 1904 में डरबन के शहर, ठीक है, गांधी जी ने 1904 में डरबन के शहर, डरबन के बाहर, सॉरी दोस्तों, डरबन के बाहर बस्ती नामक एक समुदाय सामुदायिक क्रियाशील मठ की स्थापना की की थी। बताना है जो ये गए थे साउथ अफ्रीका में डरबन के बाहर, वहाँ पर एक स्थापना की थी, उसका क्या नाम है? तो ठीक है, उसका जो दोस्तों नाम है उसका शायद फिनिक्स नाम है। ठीक है, उसका क्या नाम है दोस्तों? फिनिक्स ही नाम है। उसका क्या नाम है? फिनिक्स नाम था। यहाँ इसके बारे में देख लेते हैं। अच्छा हाँ, फिनिक्स ही है। 1904 में महात्मा गांधी जी ने फिनिक्स फिनिक्स आश्रम नामक एक सामुदायिक क्रियाशील मठ की स्थापना की। यह दक्षिणी अफ्रीका के डरबन शहर में अवस्थित है। ठीक है, कहाँ पे है? दक्षिण अफ्रीका के डरबन शहर में है। चलिए देखते हैं इसका अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता के नाम से सर्वप्रथम किसने संबोधित किया था? ठीक है, राष्ट्रपिता के नाम से। अब देखिए महात्मा गांधी को गांधी किसने कहा था? सॉरी, महात्मा किसने कहा था? अभी ऊपर पढ़े हैं, महात्मा किसने कहा था? रविंद्रनाथ टैगोर ने। राष्ट्रपति किसने कहा था दोस्तों? सुभाष चंद्र बोस ने। ठीक है, किसने कहा था? राष्ट्रपति किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस ने। और महात्मा किसने कहा था? रविंद्रनाथ टैगोर ने। इसको ध्यान रखिएगा। देखिए 4 जुलाई 1944 को सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद, ध्यान रखिएगा, सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद रेडियो से एक संदर्भ प्रसारित करते हुए महात्मा गांधी को देश का पिता अर्थात राष्ट्रपिता कहा और उनसे आशीर्वाद मांगे थे। तो किसने कहा था दोस्तों? सुभाष चंद्र बोस ने। अगला क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन किस सन में प्रारंभ हुआ? ठीक है, बताना है कि असहयोग आंदोलन किस सन में प्रारंभ हुआ। तो दोस्तों कब हुआ था दोस्तों? ये 1920 से हुआ था। कब हुआ था? 1920, जब दोस्तों हमारा ये चौरी चौरा, सॉरी ये रोलेक्ट एक्ट 1919 में हुआ था। ठीक है, और इसी के इसी समय शायद जलियांवाला बाग भी, जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। इसके बाद ही हमारा क्या शुरू हुआ था? असहयोग आंदोलन शुरू हुआ था। आइए इसके बारे में देख लेते हैं।
कि असहयोग आंदोलन की शुरुआत गांधी जी द्वारा 1 अगस्त 1920 इसी दिन तिलक की मृत्यु हो गई थी। ठीक है, जैसे असहयोग आंदोलन शुरू किए थे इसी दिन तिलक की मृत्यु हो गई थी। असहयोग कार्यक्रम पर विचार हेतु सितंबर 1920 ईस्वी में कलकत्ता में कांग्रेस का विशेष अधिवेशन बुलाया गया। गांधी जी के असहयोग प्रस्ताव का विरोध सर्वप्रथम एनी बेसेंट ने किया था। गांधी जी के असहयोग प्रस्ताव का विरोध सर्वप्रथम किसने किया था? एनी बेसेंट ने किया था। ध्यान रखिए कि किसने किया था विरोध, एनी बेसेंट ने किया था। जबकि प्रमुख विरोधी सी आर दास थे। उनका विरोध विधानसभा परिषदों के बहिष्कार को लेकर था। मदन मोहन मालवीय, सी आर दास, बिपिन चंद्र पाल, मोहम्मद अली जिन्ना, शंकरन नायर के विरोध के बावजूद अली बंधुओं तथा मोतीलाल नेहरू के सहयोग से प्रस्ताव पा, पास हो गया था। इसके बाद देख लीजिए यहाँ पर दिसंबर 1920 में नागपुर में कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन वीर राघवचारी राघवाचारी की अध्यक्षता में हुआ, जिसमें सी आर दास ने असहयोग आंदोलन से संबंध प्रस्ताव रखा। इस प्रस्ताव में उपाधियों और प्रशस्ति को लौटाना, सरकारी स्कूल, कॉलेज, अदालत में विदेशी कपड़ों का बहिष्कार के साथ रचनात्मक कार्यों जैसे चरखा वितरण, स्वदेशी शिक्षण संस्थाओं का स्थापना, मद्यपान निषेध, अस्पृश्यता का अंत, ठीक है, यानी छुआछूत का अंत, किसमें है दोस्तों? अनुच्छेद 17 में, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए कितने बार पूछा है, असहयोग आंदोलन कब वापस ले लिया गया था? ठीक है, बताना है कि असहयोग आंदोलन कब वापस ले लिया गया था। दोस्तों कब वापस ले लिया गया था? तो दोस्तों ये वापस ले लिया गया था ये फरवरी 1922 में। कब ले लिया गया था? फरवरी 1922 में, जब हमारे चौरी चौरा घटना घट गई थी, उसके बाद असहयोग आंदोलन को क्या किया गया था? वापस ले लिया गया था। 4 फरवरी 1922 को चौरी चौरा गोरखपुर में एक हिंसक घटना के कारण गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया। इस चौरी चौरा घटना के कारण उग्र भीड़ ने पुलिस थाने को आग लगा दिया था, जिसमें 22 पुलिसकर्मी मारे गए थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि चौरी चौरा घटना कब हुई थी? तो दोस्तों कहीं कहीं पर 4 फरवरी लिखा रहा था, कहीं कहीं पर 5 फरवरी, तो ध्यान रखिएगा। लेकिन सन जो है 1922 है। तो देखिए 5 फरवरी यहाँ पर लिखा है, 4 फरवरी कहीं पर है ही नहीं, तो 5 फरवरी ही क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। यानी 5 फरवरी 1922 को चौरी चौरा घटना हुआ था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि चौरी चौरा की घटना जिसके कारण गांधी जी को अपना असहयोग आंदोलन बंद करना पड़ा, किस जिले में घटी? तो दोस्तों ये जो चौरी चौरा है ये कहाँ पे है दोस्तों? ये गोरखपुर में। चौरी चौरा कहाँ है? गोरखपुर में है। अगला क्वेश्चन है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? ठीक है, सविनय अवज्ञा आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था बताना है। सविनय अवज्ञा आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो दोस्तों सविनय अवज्ञा आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? नमक कर का विरोध करना। ठीक है, नमक कर का विरोध करना। आइए देखते हैं तो दोस्तों जो हमारा सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ था कब हुआ था? 1930-31 में हुआ था। गांधी जी के द्वारा वायसराय के सम्मुख रखे गए ग्यारह सूत्री मांग पत्र पर विचार न करने के कारण सविनय अवज्ञा आंदोलन किया गया। यह आंदोलन अहिंसात्मक ढंग से किया गया। गांधी जी ने इसकी शुरुआत डांडी मार्च नमक कर के विरुद्ध बारह मार्च 1930 से 6 अप्रैल 1930 गुजरात के डांडी नामक स्थान से की थी, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसने बंगाल विभाजन 1905 के विरोध में हुए आंदोलन का नेतृत्व किया था? ठीक है, बंगाल विभाजन जो 1905 में हुआ था के विरोध में हुए आंदोलन का नेतृत्व किया था दोस्तों, इन्होंने किया था सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने। ठीक है, किसने किया था? सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने। आइए इसके बारे में देख लेते हैं। तो दोस्तों ब्रिटिश सरकार ने उन्नीस सौ बीस जुलाई उन्नीस बीस जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा की। पचास सात अगस्त 1905 को कलकत्ता के टाउन हॉल में संपन्न एक बैठक में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा की तथा बहिष्कार प्रस्ताव पारित हुआ। बंगाल विभाजन सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच ईस्वी को लागू हुआ। रविंद्र नाथ टैगोर के सुझाव पर इसी दिन बंगाल में शोक दिवस मनाया गया। इन्हीं के सुझाव पर संपूर्ण बंगाल में इसी दिन राखी दिवस भी मनाया गया। इस आंदोलन का नेतृत्व सुरेंद्रनाथ बनर्जी द्वारा किया गया। उम्मीद करें दोस्तों ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा। इसी तरह का और वीडियो चाहते हैं तो दोस्तों इसको लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।